सभी व्यूअर्स को मेरा हृदय से प्रणाम। आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मेरा नाम है लवकुश मिश्रा और मैं आप सभी का आपके अपने चैनल SST वाले गुरुजी पर स्वागत करता हूं। तो आइए बिना आपके समय को बर्बाद किए हुए हम अपने आज के टॉपिक को समझते हैं। आज हम बात करेंगे क्लास नाइन्थ के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर के बारे में, जिसका नाम है population. Population chapter में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे एग्जाम में अक्सर क्वेश्चंस आते हैं, जिसका नाम है migration. Population growth के कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, थ्री कंपोनेंट्स होते हैं। पहला बर्थ रेट, दूसरा डेथ रेट और तीसरा migration. Migration को आज हम कंप्लीटली पढ़ेंगे, इस टॉपिक को पूरा समझेंगे। ये दिक्कत करता है, आज के बाद ये आपको कभी दिक्कत नहीं करेगा। अगर हमारा पढ़ाया हुआ आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे SST परिवार का हिस्सा बने। सबसे पहले हम migration शब्द का अर्थ समझते हैं। हम अक्सर इस टर्म को इस्तेमाल करते हैं अपनी डे टू डे लाइफ में। आज इसको समझेंगे कि इसका मतलब क्या है, फिर आएंगे हम इसके टाइप्स पर। दो टाइप्स ही पढ़ने हैं हमको क्लास नाइन्थ में, इसीलिए यहां पर हमने दो टाइप्स ही मेंशन करे हुए हैं। इन दोनों मेजर टाइप्स को भी समझेंगे, इसका अर्थ भी समझेंगे। Migration का मतलब क्या है कि migration is the movement of people across regions and territories. जब एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में लोग मूवमेंट करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? Migration बोलते हैं। लोगों का एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाना ही migration हो जाता है। अब इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने अक्सर देखा हुआ है कि लोग क्या करते हैं, गांव से शहरों की तरफ जाते हैं। ये भी एक तरह का migration है। भाई गांव में उनको वो फैसिलिटी नहीं मिल रही है जो उनको शहर में मिल रही है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो काम करना चाहते हैं, लेकिन जो काम वो करते हैं वो गांव में है ही नहीं। अब उन्हें क्या करना है, शहर जाना है। तो अपने काम की तलाश में जब वो गांव से शहर जा रहे हैं तो इसको आप migration कह सकते हो। अब वो कहाँ रहेंगे? अब वो शहर में रहेंगे, वहां काम करेंगे और अपना वहीं पर जीवन यापन करेंगे। Migration समझ में आ गया होगा आपको होपफुली। और भी कारण होते हैं, जैसे मान लीजिए कोई वॉर हो गई, अभी वॉर हो गई तो लोग एक देश से दूसरे देश भाग रहे हैं, वो भी एक स्थान से दूसरे स्थान जा रहे हैं, वो भी एक तरह का migration है। मान लीजिए कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया, अब वो स्थान रहने के लिए है ही नहीं उपयुक्त, अब वहां पर क्या करेंगे, वहां के लोग दूसरे स्थान चले जाएंगे, तो इससे भी हो जाता है। जब हमारे इंडिया और पाकिस्तान का पार्टीशन हुआ था तो बहुत सारे लोगों ने माइग्रेट कर दिया था, पाकिस्तान से इंडिया और इंडिया से पाकिस्तान, तो ये भी एक तरह का migration हो जाता है। होपफुली आपको migration का मतलब समझ में आ गया होगा।
तो अब अगर आपसे कोई भी migration पूछेगा तो आप बता सकते हैं कि लोगों का एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में चले जाने को ही migration बोलते हैं। अभी कोई दिक्कत नहीं है। अब आ जाते हैं इसके टाइप्स पर। हमारी बुक में दो टाइप्स दिए हुए हैं। पहला टाइप है हमारा internal migration और दूसरा टाइप है international migration. दोनों को वन बाय वन समझेंगे। पहला है internal migration. Internal migration क्या होता है भाई? internal migration होता है जब हम with in the country migration करते हैं। जैसे कि एग्जांपल के रूप में समझ लेते हैं, मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर पर्सन है, अब वो किसी राज्य में रहता है, अब उसने कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम दिया और भगवान की कृपा से वो सेलेक्ट हो गया, लेकिन सिलेक्शन कहाँ हुआ है? दूसरे राज्य में हो गया या फिर दूसरी किसी प्लेस में हो गया। अब वो क्या करेगा? अब वो अपने पूरे के पूरे परिवार के साथ उस स्थान को छोड़ करके दूसरे स्थान में जाकर के बस जाएगा। तो ये क्या हो गया? ये हमारा internal migration हो गया। internal migration मतलब विद इन द कंट्री, आप किसी एक कंट्री के अंदर ही जब migration करते हो, किसी एक राज्य से दूसरे राज्य में चले गए, किसी एक गांव से दूसरे शहर में चले गए, इस तरह की चीजें होती रहती हैं। जैसे जैसे आपके पास अपॉर्चुनिटीज आती हैं, आप क्या करते हो? आप स्थान चेंज करते रहते हो। गांव से रोजगार के लिए शहर में चले जाना। तो internal migration आपको समझ में आ गया होगा। अब आ जाते हैं अपने दूसरे टाइप पर, जिसका नाम क्या है? International migration. International migration कब हो जाता है? बिटवीन द कंट्रीज, जब आप एक कंट्री से दूसरी कंट्री चले जाते हो। इसको भी आप जॉब के एग्जांपल से समझ सकते हो। मान लो आपकी जॉब यूएस में लग गई, आप इंडिया में रहते हो, आप यूएसए चले गए। अभी आप यूएसए चले गए तो आपने तो पूरा का पूरा कंट्री ही चेंज कर दिया ना, तो फिर आप किस कैटेगरी में आ जाते हो? आप आ जाते हो international migration की कैटेगरी में। मान लो किसी कंट्री में वॉर हो गया, जैसे अभी रशिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा है। अभी रशिया क्या करता है? यूक्रेन पर अटैक करता है, तो यूक्रेन के लोग क्या करते हैं? अपने देश को छोड़ छोड़ करके पोलैंड भाग जाते हैं, बेल्जियम भाग जाते हैं। तो ये सब क्या हो गया? ये सब हो गया हमारा international migration. जब लोग कंट्री से दूर चले जा रहे हैं, अपनी कंट्री को ही छोड़ दे रहे हैं, दूसरी जगह जाकर के रह रहे हैं। मान लीजिए आप इंडिया में पढ़ते हो, आप स्टूडेंट हो, कल को आपका ग्रेजुएशन वगैरह करने के लिए एडमिशन कनाडा में हो जाए या फिर यूएसए में हो जाए या फिर ग्रेट ब्रिटेन में हो जाए, तो आप यहां से चले जाओगे। तो फिर आपने migration कर दिया, आप इस कंट्री से दूसरी कंट्री में चले गए। तो इस तरह से क्या हो गया, आपका international migration हो गया।
तो होपफुली आपको इंटरनल और international migration दोनों समझ में आ गए होंगे। मेरे हिसाब से अब आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगर एग्जाम में आता है तो आप इस तरह से फ्लो चार्ट वगैरह बना करके इंटरेस्टिंग वे में अपने आंसर को प्रेजेंट कर सकते हो। और ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है कंपोनेंट्स ऑफ population growth वाला, तो वहां पर आपको तीनों लिखने होंगे। तीन में से हमने आपको सिर्फ और सिर्फ एक बताया है, ठीक है। अब यहां पर एक बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है कि जो internal migration है वो कोई चेंज नहीं लाता है साइज ऑफ द population में, लेकिन वो इन्फ्लुएंस करता है distribution of population within the nation को। जो डिस्ट्रीब्यूशन है population का उसको इन्फ्लुएंस करता है, लेकिन साइज ऑफ द population में चेंज नहीं आता। भाई आदमी तो उतने ही है ना, अभी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चले गए तो आदमी तो कम नहीं हो गए, भाई साइज ऑफ द population तो वही रहा, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन चेंज हो गया। अभी एक स्थान पर कम आदमी है, एक स्थान पर ज्यादा आदमी है, ये चीज हो सकती है, लेकिन साइज ऑफ द population में चेंज नहीं आ रहा है। इंटरनल से आपके साइज ऑफ द population में कोई चेंज नहीं आएगा। तो migration एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है population growth का। इन सारे डिस्कशंस से आपको सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। उम्मीद करता हूं कि जितनी भी बातें मैंने आपको इस वीडियो में समझाई हैं वो सारी की सारी आपको समझ में आ गई होंगी। इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप उसको ज्वाइन करके हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं और अपने डाउट्स हमसे पूछ सकते हैं। मैं आपके उज्जवल भविष्य की हमेशा भगवान जी से कामना करता हूं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।